किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर करेंट अफेयर और जीके आप तक पहुँचते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, सरगुजा में कौन सा अभयारण्य स्थित है? सेमरसोत, गोमरदरा, उमंती या फिर बादल खोर। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सेमरसोत। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। सरगुजा में कौन सा अभयारण्य स्थित है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार करोगे? सेमरसोत। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभयारण्य है? बादरखोर, तोमर पिंगला, पामेड़ या फिर उदंती। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाएगा, तमोर पिंगला। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभयारण्य कौन सा है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? तामर पिंगला। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, 240 छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभयारण्य है? बनन बरवना पारा, बादरखोल, तमोर पिंगला या फिर अचानक मार। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाएगा, बादरखोल। ऑप्शन बी को आपको इसमें याद रखना है। 240 छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभयारण्य है, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? बादल खोल। ऑप्शन बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, कांकेर घाटी में कांकेर नदी के किस नदी पर मच्छर मच्छर मच्छरों का प्राकृतिक शरण स्थल है? भैंसरदहा, अली डोंगरी, अंतागढ़ या फिर गिदम। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? भैंसरदरा। ऑप्शन नंबर बी ए को आप लोगों को याद रखना है। कांकेर घाटी में कांकेर नदी के किस नदी किस स्थान पर मगरमच्छों का प्राकृतिक शरण स्थल है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? भैंसा दहरा। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, पामेड़ वन अभयारण्य किस पशु के लिए विशेषता है? शेर, वन भैंसा, चीतल या फिर भांगभर। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाता है दोस्तों, वन भैंसा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। पामेड़ वन अभयारण्य किस पशु के लिए विशेषज्ञ है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? वन भैंसा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, गोमरदरा अभयारण्य किस जिले में है? बिलासपुर, जांजगीर चांपा, रायगढ़ या फिर सरगुजा। आंसर में आप लोग क्या टेक मार करोगे? स नंबर आ जाएगा। गोमदरा अभयारण्य किस जिले में स्थित है?
रायगढ़ में। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में नवीनतम अभयारण्य बनाया गया है। सेमरसोत, उदंती, अचानक मार, भोरमदेव। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? भोरमदेव। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। छत्तीसगढ़ में नवीनतम अभयारण्य बनाया गया है तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? भोरमदेव। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीता नदी अभयारण्य कहाँ स्थापित है? धमतरी, रायगढ़, जगदलपुर, दुर्ग। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? धमतरी। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। सीता नदी अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? धमतरी। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में अभयारण्यों की संख्या है आठ, ग्यारह, दस या फिर बारह। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ग्यारह। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ में अभयारण्यों की संख्या कितनी है? ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, पोमड़ अभयारण्य किस जिले में है? बिलासपुर, दंतेवाड़ा, सरगुजा या फिर कवर्धा। आंसर में आप लोग क्या टिक मार करोगे? दंतेवाड़ा को। पामेड़ अभयारण्य किस जिले में स्थित है? दंतेवाड़ा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, भैरमगढ़ अभयारण्य किस जिले में है? रायगढ़, सरगुजा, कोरिया या फिर दंतेवाड़ा। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? दंतेवाड़ा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। भैरमगढ़ अभयारण्य किस जिले में स्थित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Dantewada. Option number D is right answer. Next question, Tomar Pingla अभयारण्य कहाँ है? महासमुंद, सरगुजा, रायगढ़, जशपुर। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सरगुजा। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। तोमर पिंगला अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सरगुजा। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, उदंती अभयारण्य में किस पशु का संरक्षण विशेष रूप से दिया गया? ऑप्शन देख लीजिए, तेंदुआ, सांभर, बाघ या फिर वन भैंसा। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? वन भैंसा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। उदंती अभयारण्य में किस पशु का संरक्षण विशेष रूप से किया गया? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? वन भैंसा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, उदंती अभयारण्य कहाँ है? रायपुर, महासमुंद, धमतरी या फिर जगदलपुर। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ए नंबर आ जाएगा दोस्तों, रायपुर। उदंती अभयारण्य कहाँ है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? रायपुर। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, प्रदेश का सबसे पुराना अभयारण्य है। सेमरसोत, बरन, वरनवरापारा, सीता नदी, भैरमगढ़। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? स नंबर आ जाएगा सीता नदी। प्रदेश का सबसे पुराना अभयारण्य है तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सीता नदी आ जाएगा। ऑप्शन सी को आपको लोग इसमें याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से सुमेलित नहीं है। बादल खोर अभयारण्य जसपुर, अचानक मार अभयारण्य बिलासपुर या फिर सीता नदी अभयारण्य धमतरी, बानर बारवनपारा अभ्यारण्य सरगुजा। राइट आंसर हमारा डी नंबर आ जाएगा दोस्तों, बारनवापारा अभ्यारण्य सरगुजा। सुमेलित नहीं है बारनवापारा अभ्यारण्य अभ्यारण्य सरगुजा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस जिले में दो अभ्यारण्य हैं? सरगुजा, दंतेवाड़ा, महासमुंद या फिर उपरोक्त ए और बी दोनों। राइट आंसर हमारा डी नंबर आ जाता है दोस्तों, ए और बी दोनों, सरगुजा और दंतेवाड़ा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, अचानक मार अभ्यारण्य किस जिले में है? बिलासपुर, रायगढ़, बिलासपुर या फिर बस्तर, सरगुजा। आंसर में आप लोग क्या टिक मार करोगे? बिलासपुर को। अचानक मार अभ्यारण्य किस जिले में है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बिलासपुर। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, किस प्रदेश को हर्बल स्टेट बनाने की घोषणा की गई है? उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश, मणिपुर या फिर छत्तीसगढ़। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? छत्तीसगढ़। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। किस प्रदेश को हर्बल स्टेट बनाने की घोषणा की गई है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? छत्तीसगढ़। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, नॉन फेरस रिसोर्स प्रदेश कहा जाता है? सरगुजा प्रदेश, बिलासपुर प्रदेश, कोरबा प्रदेश, राजनांदगांव प्रदेश। करेक्ट आंसर हमारा स नंबर आ जाएगा दोस्तों, कोरबा प्रदेश। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। आई होप दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.